कृष्णवीर जी, इस आंदोलन को आप सियासी मानते हैं या ये मान रहे हैं कि नहीं इसमें सियासत ज्यादा हो गई है, आप शायद चुनाव उत्तर प्रदेश के नजदीक है, नजर आ रहे हैं, मानसून सत्र चल रहा है, इस वजह से फिर से एक्टिव हुआ है, या मानते हैं कि नहीं एक नई धार दी जा रही है?
देखिए, आंदोलन जो है, किसानों की जो बात रखी गई थी, शुरू में दो बात रखी गई थी कि सरकार मंडियां बंद कर देगी, एमएसपी खत्म हो जाएगी और किसानों की जमीन छीन ली जाएगी। ये तीन बातें कही गई। पंजाब की सरकार ने अपना पीछा छुड़ाने के लिए पूरा शक्ति का प्रयोग करके और पूरी तरह, क्योंकि उन्होंने कहा था हम कर्जा माफ करेंगे, वो नहीं कर पाए, चुनाव पंजाब के सर पर हैं, तो उन्होंने इनको Delhi भेजने की पूरी व्यवस्थाएं की गई। और जो हमारे कामरेड मित्र हैं इस देश में, जो राजनीति करते हैं शुद्ध रूप से, उन्होंने इस सबको संभाल लिया। योगेंद्र यादव पूरी तरह राजनीतिक दल बनाए हुए हैं। पहले आप पार्टी में थे, आज यहां भी झंडा आलमबारदार हर जगह वो जाके खड़े हो जाते हैं, चाहे वो जेएनयू हो और चाहे वो किसानों की मांग का मंच हो, वो भी राजनीति करते हैं। तमाम साथी चढ़ुनी हैं, गुरनाम सिंह चढ़ुनी हैं, वो राजनीति करते हैं पूरी तरह से। सरदार वीएम सिंह है, वो हमारे मित्र हैं, कोई दुश्मन कोई किसी का नहीं होता, वो भी चुनाव लड़ चुके हैं। राकेश टिकैत दो बार चुनाव लड़ चुके हैं। चुनाव लड़ना कोई अपराध नहीं है, लोकतंत्र में हर व्यक्ति का यह अधिकार है कि वो राजनीति करे, वो चुनाव लड़े।
नहीं, कृष्णवीर चौधरी साहब छोड़िए सबकी बातें, आप अपनी बात बताइए।
ठीक है, मास्टर स्वराज सिंह नहीं लड़े, ये एक अलग बात है।
आप खुश हैं तीन केंद्रीय कृषि कानूनों से?
ये एक मिनट, एक मिनट, लेकिन ये शुद्ध रूप
आपको कोई ऐतराज नहीं है ना? आपको सब ठीक लग रहा है ना?
मैं आपको बहुत स्पष्ट बात कहता हूं, यही किसान यूनियन के चौधरी महेंद्र सिंह टिकैत अपने जीवन भर बाजार खोलने की मांग करते रहे और किसान यूनियन ने जून 2020 में इनका स्वागत किया और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में इस देश में तमाम प्रदेशों में किसी की कोई जमीन नहीं छीनी गई आज तक।
बताइए। हम्म हम्म हम्म।
पंजाब में जहां पांच लाख रुपए जुर्माना और सजा का प्रावधान है, वहां किसी ने कोई विरोध नहीं किया। हरियाणा में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है, महाराष्ट्र में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है, कोई विरोध नहीं किया।
चौधरी साहब, बतौर किसान नेता मैं आपसे फिर यह सवाल पूछ रहा हूं कि आपको तो कोई ऐतराज नहीं है ना?
दे ए, एक, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, ये पहले, पहले, पहले सुनिए, ये पहले कानून है, ये, ये पहले कानून मैं ये पहले कानून है जिनको किसान की अपनी मर्जी है, कोई भी किसान चाहे वो मंडी में बेचे या खुले बाजार में बेचे, ये पहला कानून है जिसमें कोई जबरदस्ती नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट करे ना करे।
नहीं नहीं, एक मिनट, जो सवाल पूछा जा रहा है उसका जवाब दे दीजिए ना चौधरी साहब। नहीं, पहले नहीं सुनेंगे हम, हम आप मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए, हम वो सुनना चाहते हैं।
तो इसमें हमारा नुकसान कहां था? अगर नुकसान होता तो हम मांग क्यों करते बीस सालों से, पहले भी दस साल तक यूपीए।
तो आपके हिसाब से ये तीनों केंद्रीय कृषि कानून जो है, बतौर किसान नेता आप ये बात कह रहे हैं कि ये बिल्कुल ठीक है, ये किसानों के हित के लिए लाए गए हैं, संशोधन की भी गुंजाइश नहीं है।
संशोधन होना चाहिए, जो कमियां हैं, जैसे एसडीएम और डीएम का प्रावधान रखा है, उसमें अदालती अधिकार है, वो खुला होना चाहिए।
ठीक है,
संशोधन इस बात का भी होना चाहिए कि जो टैक्स है वो मंडी में भी हो और बाहर भी हो। संशोधन ये होना चाहिए कि सिर्फ पैन कार्ड नहीं, खरीदार को लाइसेंस लेकर ही व्यापार करना चाहिए।
जी ठीक है,
ठीक है।
और भी जो सुझाव है, जो चाहे वो ट्रैक्टर का सुझाव है और चाहे वो प्रदूषण का सुझाव है, वो सरकार मानने के लिए तैयार है।
ठीक है।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।